यह है एग्जाम्पल नंबर सिक्स, इसको सोल्व करना है हमें। तो सबसे पहले हम इसको लिखेंगे मानक रूप में। तो यहाँ पे हम इसको मानक रूप में लिखते हैं, तो ये हो गया इसका मानक रूप। अब यहाँ पे मानक रूप में लिखने के बाद हम P, Q और R लिखते हैं। तो ये हो जाएगा इसका P, Q और R। ये क्या होता है, d y upon d x, यहाँ पे d x, d y upon d x, d y upon d x का जो भी साथ में आता है वो होता है P, तो वन अपॉन एक्स यहाँ पे P है। और यहाँ पे y का जो गुणांक होता है वो होता है Q, तो यहाँ पे माइनस वन अपॉन एक्स की पावर टू, ये हो गया इसका Q। और जो लास्ट में बचता है वो होता है आर, तो ये हमने लास्ट में इसको आर को इस तरह से लिख दिया। ये जो क्वेश्चन है इसको आप सोल्व करते हो तो इसको आप चैप्टर फाइव के अकॉर्डिंग सोल्व कर सकते हो। वहाँ पे आपने समघात इक्वेशन सोल्व करना सीखी थी, तो वो सेम प्रोसेस है, क्योंकि यहाँ पे देखो वही वही बन रहा है। तो वहाँ पे हम y equal to C F plus P I इस तरह से सोल्व करते थे, तो उसी तरह से आप इसको सोल्व कर सकते हो। तो इस इस क्वेश्चन में हम सी एफ ज्ञात कर सकते हैं, सी एफ ज्ञात कर सकते हैं। तो सी एफ ज्ञात करके हम इसके दो भाग प्राप्त करेंगे। सी एफ ज्ञात करने के हमारे पास यहाँ पे प्राचल विधि से करने के लिए कहा गया है, इसलिए हम प्राचल विधि से इसको सोल्व कर रहे हैं, वरना हमने चैप्टर फाइव में भी ऐसे क्वेश्चन सोल्व करना सीखा था। तो अब यहाँ पे देखो, मैं इसको यहाँ पे हम मानेंगे, इसको इस तरह से मानेंगे x equal to ई की पावर जेड, ऐसा ही हम मानते हैं जब भी इक्वेशन समघात रूप में आती है। समघात का मतलब है कि यहाँ पे जितनी बार अवकलन हो रहा है x की पावर भी उतनी होती है। यहाँ पे दो बार अवकलन हो रहा है तो x की पावर भी टू है। यहाँ पे फर्स्ट टाइम अवकलन हुआ तो x की पावर वन है, यहाँ पे अवकलन नहीं हो रहा तो यहाँ पे x आया ही नहीं है। इस तरह से आता है क्वेश्चन। तो उस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए हम x की पावर x का मान मानते हैं e की पावर z, इस तरह से हम मानते हैं। ये हमने चैप्टर फाइव में पढ़ा था। आपने चैप्टर फाइव नहीं पढ़ा हो तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए Curiosity Foundation, वहाँ पे आप पढ़ सकते हो चैप्टर फाइव को। तो वहाँ पे हमने five point two chapter five point two के अंदर पढ़ा था हमने ऐसा, तो वहाँ पे हमने ये पढ़ा था। यहाँ पे हम जेड मानते हैं इस तरह से ई की पावर जेड में, तो यहाँ पे दोनों तरफ लॉग लेंगे हम, तो लॉग लेने के बाद हमें मिलेगा जेड का मान इस तरह से, z equal to log x. तो जेड का मान हमारे पास आ चुका है इस तरह से। अब इसको आगे सोल्व करते हैं तो हम इसको d के पदों में लिखते हैं। ये जो इक्वेशन है इसको हम d के रूप में परिवर्तित कर देते हैं। तो परिवर्तित करने के बाद हमें ये मिलेगी रूपांतरित इक्वेशन। हमने इसको बदल दिया इस तरह से, z के पदों में बदल दिया। तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है ये जो d आता है वो d upon D Z के रूप में होता है। यहाँ पे तो आपको दिख रहा है कि d upon D x है, लेकिन यह ये बदल चुका है अब हम, क्योंकि हमने z मान लिया तो z मानने के बाद ये हो जाता है इस तरह से d upon D Z में बदल जाता है। और आप देख रहे हो यहाँ पे तो देखो, यहाँ पे तो x की पावर टू ई की पावर x है। और चैप्टर फाइव में तो हमने ये पढ़ा था कि जहाँ जहाँ x है वहाँ पे हम x का मान रखते हैं e की पावर z, तो हमें यहाँ पे भी e की पावर z रखना चाहिए था, लेकिन मैंने नहीं रखा। क्यों नहीं रखा? क्योंकि मैंने इसको जीरो मान लिया। जीरो क्यों माना है? यहाँ पे जीरो मानने से हमें क्या फ़ायदा हुआ तो मैं आपको बता देता हूँ। क्योंकि यहाँ पे इसका हल हम इस तरह से लिखते हैं C F plus P I, लेकिन जब हम ये प्राचल विधि लगाते हैं तो प्राचल विधि में हमें सी एफ के भाग चाहिए, तो पी आई की हमें ज़रूरत नहीं है। पी आई कब पी आई निकालने के लिए हमें क्यू की ज़रूरत पड़ती है, तो हमें यहाँ पे क्यू की कोई ज़रूरत नहीं है। क्यू की ज़रूरत नहीं है तो हम इसको जीरो मान लेते हैं। तो क्यू होता है इस साइड में ये आर एच एस, तो आर एच एस को मैंने जीरो मान लिया क्योंकि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, हमें इस पी आई ज्ञात करने की आवश्यकता नहीं है, हमें तो सी एफ की ज़रूरत है, इसलिए इसको तो मैंने जीरो मान लिया। तो इस साइड में तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, इस साइड में हमें काम करना है क्योंकि इससे निकलता हमें सी एफ। तो यहाँ पर अब हम इसको डी को अंदर गुणा करके सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें इस तरह से मिलेगी डी की पावर टू माइनस वन। अब यहाँ पे हमें सहायक समीकरण लिखना है इसकी, तो इसकी सहायक समीकरण आ गई इस तरह से, यह भी हमने चैप्टर फाइव में पढ़ा था। तो यहाँ पे हमें सहायक समीकरण मिल चुकी है और इसके यहाँ पे एम के दो मान मिल चुके हैं। तो अब हम इसके लिए सी एफ लिखेंगे, तो इसके लिए सी एफ होगा इस तरह से ई सी वन ई की power z plus C two e की पावर माइनस के जेड। तो यहाँ पे हमने सी एफ लिख लिया, लेकिन यहाँ पे देखो ये जो सी एफ है ये जेड के पदों में आ रहा है, लेकिन हमारा क्वेश्चन है एक्स के पदों में, तो हमें यहाँ पे जेड का मान रखेंगे। जेड का मान है हमारे पास ये, जेड का मान है log x, तो log x रखेंगे हम यहाँ पे। तो हमने यहाँ पे जेड का मान रख दिया, तो जैसे आप जेड का मान रखोगे आपको ये मिलेगा। अब ये कैसे आया तो मैं आपको बता देता हूँ, ई की पावर जेड और यहाँ पे हमारे पास जेड का मान आ गया ई की पावर log x। तो यहाँ पे देखो जब भी ई की पावर में log आता है तो log और ई को हटाकर लिख देते हैं हम, तो यहाँ पे लास्ट में जो भी बचता है हम उसी को लिख देते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से x आया है और यहाँ पे देखो माइनस में होता है ये, यहाँ पे मान लो यहाँ पे e की पावर माइनस के जेड आ जाए तो आप क्या करोगे e की पावर माइनस के log x हो जाएगा ये। तो जो भी माइनस में होता है यहाँ पे ये इसकी पावर में चला जाता है, तो ये इस तरह से हो जाएगा e की पावर log x की पावर माइनस के वन। तो यहाँ पे इसका मान आएगा x की पावर माइनस के वन, और x की पावर माइनस वन को हम वन अपॉन एक्स लिखते हैं, इसलिए यहाँ पे इस तरह से वन अपॉन एक्स आया। तो ये हो गया हमारे पास सी एफ। तो यहाँ पे देखो कांस्टेंट है सी वन, तो सी वन के साथ में जो भी आएगा ये होगा पी आई का, सी एफ का एक भाग होगा ये। फिर यहाँ पे कांस्टेंट है सी टू, तो सी टू के साथ में जो भी होगा सी टू के साथ में है वन बाई एक्स, तो ये हो गया सी एफ का भाग। तो हम यहाँ पे यू और वी का मान लिखेंगे, तो यू हो गया हमारे पास एक्स, we हो गया वन अपॉन एक्स। दोनों में से एक को आप यू लिख सकते हो, एक को आप वी लिख सकते हो। आप इसको वी लिखो या यू लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी में से एक को यू और एक को वी लिखना है। तो हमारे पास यू और वी का मान मिल चुका है। अब हम इसका हल मानते हैं, हल मानते हैं हम इस तरह से, ये संपूर्ण हल मानते हैं। अब हम इसका तो संपूर्ण हल हम इस तरह से मानते हैं y equal to A U plus B V. तो u और v ये तो हमने यहाँ पे प्राप्त कर लिया, ये जो सी एफ के भाग होते हैं ये होते हैं u और v, तो ये मान तो हम यहाँ पे रख देंगे डायरेक्ट। और a और b हम अपनी तरफ से लिखते हैं, a और b आते हैं x के पदों में आते हैं, x के फंक्शन है ये दोनों a और b, ये हम प्राप्त करेंगे। ये प्राप्त करके हम यहाँ पे रखेंगे तो हमें इसका आंसर मिल जाएगा। लेकिन ये किस तरह से प्राप्त करेंगे तो इसके लिए हमारे पास दो सूत्र होते हैं, ये दो सूत्र होते हैं, एक सूत्र तो ये है और एक ये है, यहाँ से हम प्राप्त करते हैं। तो यहाँ पे देखो u और v का मान तो हम यहाँ से रख देंगे, और यहाँ पे देखो d u upon d x है, d u upon d x, तो यहाँ पे देखो यू का एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो हमें d u upon d x मिलेगा और उसका मान हम यहाँ पे रखेंगे। फिर यहाँ पे है d v upon d x, तो इसका हम वी का एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो हमें d v upon d x मिलेगा और d v upon d x का मान हम यहाँ पे रखेंगे। और आर आर तो हमने सबसे पहले यहाँ पे मिल ही जाता है, मानक रूप में लिखते हैं हमें मिल जाता है, तो यहाँ पे आर है इस साइड में आने वाला, तो ई की पावर एक्स, लेकिन मानक रूप में होना चाहिए। जब मानक रूप में होता है तब इस साइड में जो भी आता है वो होता है आर, तो ई की पावर एक्स यहाँ पे आर हो जाएगा। तो यहाँ पे you we और इनके मान लिखेंगे हम, तो हमें इक्वेशन मिलेगी इस तरह से। ये हो गए हमारे पास दो इक्वेशन। अब यहाँ से हम d A upon d x और d B upon d x का मान लिखेंगे। ये मान कहाँ से आएगा, तो ये दो इक्वेशन है, इन दोनों इक्वेशन को हम सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखो दो वेरिएबल हो जाएंगे हमारे पास, d A upon d x, d B upon d x, और हमारे पास इक्वेशन हो गई दो। तो दो इक्वेशनों को सोल्व करके हम दो, इन दोनों का मान आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो ये दोनों को कैसे सोल्व करते हैं ये मैंने एग्जाम्पल वन में आपको समझाया है, तो आप एग्जाम्पल नंबर वन देख सकते हो, वहाँ पे मैंने इसको अच्छे से समझाया है कि हम किस तरह से इसको सोल्व कर सकते हैं, d A upon d x या d B upon d x ज्ञात कर सकते हैं। या आपको भी आता है ये तो सोल्व करना, आपने टेंथ में पढ़ लिया था ये विलोपन विधि या प्रतिस्थापन विधि, वज्र गुण वज्र गुणन विधि, कोई भी विधि लगाकर आप इनको सोल्व कर सकते हो। तो इसको सोल्व करने के बाद हमें देखो d A upon d x का मान मिलेगा, ये ये मान मिला हमें d A upon d x का। अब यहाँ पे मैं इसको आगे सोल्व करके ए प्राप्त करना चाहता हूँ, तो ए प्राप्त करने के लिए देखो डी एक्स को मैं इस साइड भेज के इंटीग्रेशन करूंगा, तो डी एक्स को इस साइड भेजूंगा तो वन बाई टू ई की पावर एक्स डी एक्स हो जाएगा और उसका इंटीग्रेशन करेंगे हम तो ये मिलेगा। तो हमें यहाँ पे ए का मान मिल चुका, मैं करके बता देता हूँ। यहाँ पे d A upon one by two e की पावर एक्स डी एक्स है। अब इसका इंटीग्रेशन करोगे तो आपको ये मिलेगा इस तरह से। तो यहाँ पे हमें ए का मान मिल चुका है। अब यहाँ पे देखो बी का मान हमें प्राप्त करना है, तो बी का मान प्राप्त करने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन है यहाँ पे ये d A upon d x का मान क्या है, वन बाई टू ई की पावर एक्स, ये मान हम यहाँ पे रख दें, यहाँ पे यहाँ पे रखेंगे तो हमें d B upon d x का मान मिल जाएगा। तो d B upon d x का मान हमें मिलेगा ये, और ये जो d B upon d x का मान है तो यहाँ पे मैं एक्स को इस साइड में भेजूँ डी एक्स को और फिर इसका इंटीग्रेशन कर दूँ, तो यहाँ पे इंटीग्रेशन करने के बाद हमें ये मिलेगा। ये इंटीग्रेशन कैसे किया हमें, तो हमने इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स को यूज में लिया है, यानी कि खंड समाकलन जिसको आप आईलेट बोलते हो, उस विधि को यूज में लेके मैंने इसका इंटीग्रेशन किया है। तो इंटीग्रेशन करने के बाद आपको बी का मान मिलेगा ये। अब आपके पास दोनों मान हो चुके हैं, एक का मान हो चुका है ये और बी का मान हो चुका है ये। ए और बी का मान आप रखोगे यहाँ पे, क्योंकि ये जो हल है ये हमने माना था, तो यहाँ पे आप ए और बी का मान रखोगे तो आपको ये इक्वेशन मिलेगी। यहाँ पे आप एक बार मैंने इसको थोड़ा सा सोल्व करके लिख लिया है, वन बाई टू सोल्व ये क्या है कि ये नेगेटिव था तो मैंने इस साइड में लिख लिया, ये पॉजिटिव था तो इसको आगे लिख लिया। आप डायरेक्ट यहाँ से भी b का मान रख सकते हो और आप इस तरह से b का मान रख सकते हो। तो b का मान और a का मान हम यहाँ पे रखेंगे तो हमें इक्वेशन मिलेगी ये y equal to ये इस तरह से, ये हो जाएगा इसका हल। लेकिन आप चाहे तो इसको थोड़ा सा आगे सोल्व करके लिख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे देखो e की पावर x है और यहाँ पे भी e की पावर x है, तो आप e की पावर x को कॉमन लेके इसको इस तरह से लिख सकते हो y equal to इस तरह से। तो ये हो जाएगा इस एग्जाम्पल का आंसर। तो ये एग्जाम्पल नंबर छः का आंसर हो चुका है। यदि आपको हमारे वीडियो से हेल्प हो रही हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, Curiosity Foundation चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हमारे वीडियो यदि आपको यहाँ पे चैप्टर वाइज नहीं मिल पा रहे हैं तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए। वहाँ पे प्रत्येक ये बुक पूरी बुक है जो चैप्टर वाइज अपलोड की हुई है, तो वहाँ से आप फ्री में वहाँ पे पढ़ सकते हो, आप कोई चार्ज नहीं लगेगा और वहाँ पे सब कुछ व्यवस्थित तरीके से मिलेगा आपको। और कई सारे पी डी एफ भी मिल जाएंगे आपको, और अन्य जो सब्जेक्ट है फिजिक्स केमिस्ट्री उनके पी डी एफ भी आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो आप ऐप डाउनलोड कीजिए, ऐप मिलेगा आपको Curiosity Foundation नाम से प्ले स्टोर पे, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप वहाँ से भी जाके उसके डाउनलोड कर सकते हो।